इक्टमैथ टॉपिक जो है surface area and volume सब टॉपिक जो है हमाई एकर साइज 13.2 कर रहे है question number 8 question number 8 इस तरह है in a hot water heating system there is a cylindrical pipe of length 28 meter and diameter 5 cm find the total radiating surface area in the system अब यह में 20-38 m नम्भी है कि वाने का इंकालना जिसमें पानी गरम हो 나오 हुँ जी पॉइप ही इभी को ऑने का करोड सर्फिश पै Wednesday निकालना है ठीक है जबकि लेंगद θα इसके 28 यह लेंगा था पाइप is 28 मीटर, डायमीटर वाइप 5 जो है वह 5 संतिम्यटर है तो रेडियस का बन गया, रेडियस वाइप 5 × 2 × 2 और 5 Σंतिम्यटर हम 2.5 संतिम्यटर को डिवाइड करेंगे 100 से तो यह बन गया, 0.025 मीटर ठीक है कि यह मीटर में लेंगर जो है मीटर में हाइट अब यहां पर लेकिंगे कर्वर्ड कर्वर्ड सर्फेस एरिया आफ पाइप इस इकल टू पाइ आर है ठीक है टू इंटो जोड़ो बटा साथ इंटो जीरो पॉइंटो पॉइंटो एच शेश क्या है टूइंटी यह ठीक है तो यहां पर हम करेंगे सेवन वंदा सेवन सेवन फॉर्जा तो हम जब है इसको टोटल माल्टिपल है यह बन जिए पॉर पॉइंट फॉर मीटर सुगर तो यह आया धेरफूर एरिया आफ डीरीटिंग सर्फेस रेरीटिंग सर्फेस आफ सिस्टम पैसे लेजिसम में पानी गरम होग उस रेडीटिंग वह फॉर फॉर मीटर सुगर यही कोश्चिन था वच्चिन बिलकुल आसान है in a hot water heating system, मैं फिर से दो रहा हूंगा, there is a cylindrical pipe, पो एक pipe लगिया है, जो इसलिंदर जैसे है, उसकी लेंगत जो है, 28 meter है, diameter 5 cm, find the total rate heating surface area of the system, of height of the cylindrical pipe is equal to length of the pipe is equal to 28 meter, diameter of pipe is equal to 5 cm, diameter का radius बना है, 2 divided करेंगे, बन जाए, 2.5 cm, 2.5 cm को do it करो, 100 से, ताकि ये मीटर में आ जाएगे, एक बन गए, 0.025 meter, उसके बाद आपको करो, surface area pipe निकाल, 2 pi RH, 2 pi RH की फार्मुला, 2 pi 22, वैसे हम वो गयो हना है, rate is 0.025 into 28, जिससे हम से कर दिए, 44 meter, okay, therefore total radiating surface area in the system is 4.4 meters, okay, ये करेंगे, ये करेंगे,